हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बढ़िया होंगे और अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन काफ़ी अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। तो दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा इंपॉर्टेंट Tourist destination के ऊपर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, आज हम वो डिस्कस करेंगे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा हमारे दोस्त जो है वो कमेंट कर रहे थे कि जो इंपॉर्टेंट Tourist destination है उसके ऊपर एक क्विज़ लाया जाए। और साथ ही साथ उनकी एक और डिमांड थी कि जो भी हम एमसीक्यूज़ जो है वो प्रोवाइड करते हैं यूट्यूब चैनल के ऊपर, उनके हमें डायरेक्ट आंसर जो है वो डिस्कस कराए जाएँ ताकि उनका टाइम जो है सेव हो पाए, ज़्यादा टाइम उनका वेस्ट ना हो। तो आज के बाद जो भी वीडियो दोस्तों आएंगी वो उसमें हम डायरेक्ट आंसर ही जो है वो डिस्कस करेंगे, बाकी ऑप्शन जो है डिस्कस नहीं करेंगे। तो चलिए देर ना करते हुए हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन आपके पास है, which ruler built an outer wall of fort Hari Parbat. Hari Parbat की आउटर वॉल किसने बनाई थी? और साथ ही साथ and planned a new capital called Nagar Nagaur to be built within the wall. ठीक है, आपको उस रूलर का नाम बताना है जिन्होंने आउटर वॉल हरि पर्वत फोर्ट की बनाई थी और प्लान किया था कि वो एक न्यू कैपिटल सिटी बनाएंगे जिसका नाम वो रखेंगे नगर नागौर, और जो कि within the wall of Hari Parbat के अंदर होगी। तो दोस्तों उन रूलर का नाम आपको मैं बता दूं, उन रूलर का नाम था अकबर जी। अकबर जी ने ये प्लान किया था कि वो एक, अ, कैपिटल सिटी बनाएंगे जिसका वो नाम रखेंगे नगर नागौर, जो कि हरि पर्वत के अंदर होगी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, who renovated the Bhimgarh fort. तो रीएनोवेशन के ऊपर जब आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा तो दोस्तों आपका आंसर होगा महाराजा गुलाब सिंह जी, क्योंकि रीएनोवेट जो है भीमगढ़ फोर्ट को वो किया था गुलाब सिंह जी ने। और साथ ही साथ जब आपको पूछा जाएगा कि इसको कंस्ट्रक्ट किसने किया था, ठीक है, अगर आपको बोल दिया जाए कि कंस्ट्रक्ट किसने किया था तो वो किया था ऋषिपाल राणा जी ने। तो यहाँ पर आपके दो क्वेश्चन जो है कवर होते हैं। भीमगढ़ फोर्ट को रीएनोवेट किया था गुलाब सिंह जी ने और भीमगढ़ फोर्ट को कंस्ट्रक्ट किसने किया था, ऋषिपाल राणा जी ने। ठीक है, ये चीज़ें आपने याद रखनी है। तो इसी के साथ हम मूव करते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, Bahu fort in Jammu has the shrine of, वहाँ पर किनकी श्राइन है? तो कौन से देवी देवता जो है वहाँ पर हैं जिनकी वहाँ पर श्राइन है? तो दोस्तों वहाँ पर श्राइन है बवे वाली माता की। आप सब जानते हैं बवे वाला बवे वाली माता की जो श्राइन है वो आपकी है <coughs> बाहू फोर्ट इन जम्मू में। ठीक है, तो चलिए इसी के साथ हम मूव करते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो, where is the world famous tulip garden situated. Tulip garden जो है वो कहाँ पे सिचुएटेड है जो वर्ल्ड फेमस है? तो दोस्तों ये सिचुएटेड है आपका श्रीनगर में। तो श्रीनगर सिटी में जो है ये आपका सिचुएटेड है टूलिप गार्डन। तो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is the only domed mosque in Srinagar. कौन सी एक अकेली डोम्ड मॉस्क्यू है जो श्रीनगर में है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट, अ, क्वेश्चन है ये, बड़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो वो है आपका हजरत बल। हजरत बल मॉस्क्यू जो है वो ओनली डोम्ड मॉस्क्यू है जो श्रीनगर में है। ठीक है दोस्तों, ये भी आपको क्लियर होगा। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर।
The resort known for its golf course the highest in the world. तो बताइए वो कौन सा रिजॉर्ट है जो नोन एज गोल्फ कोर्स, जिसे गोल्फ कोर्स के नाम से जाना जाता है, the highest in the world, ठीक है, और golf course the highest in the world के नाम से जो है जिस रिजॉर्ट को जाना जाता है, तो दोस्तों वो है गुलमर्ग, ठीक है। गुलमर्ग को इस नाम से जाना जाता है। गुलमर्ग को एक और नाम से जाना जाता है दोस्तों, वो भी आपको पता होगा, मीडो ऑफ फ्लावर्स के नाम से जो है गुलमर्ग को जाना जाता है। तो ये भी आपने याद रखना है कि मीडो ऑफ फ्लावर्स किसे बोला जाता है, वो गुलमर्ग को बोला जाता है। तो चलिए दोस्तों मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। To which Hindu god is Martand sun temple attributed, ठीक है, तो कौन से हिंदू गॉड को जो है मर्तंड सन टेम्पल जो है एट्रीब्यूट हुआ है। तो यानी कि बोल सकते हो कि वहाँ पर किस देवी देव, किन देवी देवताओं की जो है मूर्ति है या किसको जो है डेडिकेटेड है वो जो टेम्पल है, मर्तंड सन टेम्पल जो है वो कौन से देवता को, किसको, किस भगवान को जो है वो डेडिकेटेड है, तो वो आपकी है लॉर्ड सूर्य को, ठीक है। सूर्य देवता का जो है ये मर्तंड सन टेम्पल जो है सूर्य देवता का है। तो इस तरह से आपने याद रखना है दोस्तों। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है मर्तंड सन टेम्पल जो है वो बनाया किसने था दोस्तों, ये बताना है आपने। Martand sun temple constructed by और बिल्ट बाय, ये आपका आएगा दोस्तों Lalit Muktapida in eighth century BC. Lalit Muktapida ji ने इसको जो है कंस्ट्रक्ट किया था, कब किया था, एट्थ सेंचुरी बिफोर क्राइस्ट, ठीक है। तो ये आपने नाम याद रखना है, ललित आदित्य मुक्तापीडा। किसको बनाया था इन्होंने, इन्होंने बनाया था मर्तंड सन टेम्पल को, जो कि लॉर्ड सूर्य का टेम्पल है, ठीक है। तो चलिए मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है दोस्तों, which place is popularly known as Venice of East. तो वेनिस ऑफ ईस्ट किसे बोला जाता है दोस्तों, तो आप सबको पता, ये पता है, ये बोला जाता है श्रीनगर को। श्रीनगर को जो है वेनिस ऑफ ईस्ट बोला जाता है। तो दोस्तों हमने जो Tourist destinations की वीडियो हमने टॉपिक पढ़ाया है उसमें हर एक चीज़ जो है कवर होगी। आपके एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आएगा उसी में से फ्रेम आएगा, उसके बाद जो है क्वेश्चन नहीं आएगा। तो वो वीडियो आप ज़रूर से देख लेना, इसको इसको करने के बाद चाहे देख लेना, तो ज़रूर से वीडियो देख लेना, काफ़ी हेल्पफुल रहेगी आप सबको, आप सबके लिए। तो चलिए मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Which of the lakes is the largest of the high altitude lakes in the trans Himalayan region entirely within India. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मैं बोल रहा हूँ तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा ये, और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी अब आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। तो बताइए which of the which of the lakes is the largest of the high altitude lakes in the trans Himalayan region entirely within India है जो, तो दोस्तों उसका नाम है तोसो मोरीरी लेक। याद रखना आपने, ये हिमालयन रीजन के अंदर है और इंटायरली विद इन इंडिया है और हाई अल्टीट्यूड लेक है। ये चीज़ें आपने इसके बारे में याद रखनी है दोस्तों। क्या क्या याद रखना है, ये जो मैं अंडरलाइन करूँगा उन चीज़ों को आपने याद रखना है। Largest of the high altitude lakes है वो ट्रांस हिमालयन रीजन में है और इंटायरली विद इन इंडिया है। ये चीज़ें आपने इसके बारे में याद रखनी है। नाम क्या है? तो त्सो मोरीरी लेक। तो चलिए मूव करते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। तो जो जहांगीर ने बिल्ट किया था शालीमार बाग इन श्रीनगर, वो किसके लिए किया था? यानी कि Jahangir, Jahangir built the Shalimar temple in, Shalimar temple नहीं होगा, शालीमार बाग होगा यहाँ पे, इन श्रीनगर फार। तो जहांगीर ने जो शालीमार बाग बनाया था श्रीनगर में वो किसके लिए बनाया था, वो आपने हमें यहाँ पर बताना है। तो टेम्पल को काट के आप यहाँ पे बाग कर लेना। तो Jahangir built the Shalimar Bagh in Srinagar for, तो मैक्सिमम बच्चों को पता होगा ये नूर जहाँ के लिए उन्होंने ये बाग जो है बनाया था, ठीक है, ये मैक्सिमम बच्चों को पता होगा। Jahangir built the Shalimar Bagh in Srinagar for Noor Jahan. तो इसी के साथ मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपका है Panch Bakhtar temple, one of the oldest temple of Jammu, is attributed to which Hindu deity. तो किस हिंदू देवता या देवी को जो है पंच बख्तर टेम्पल जो है वो डेडिकेटेड है, बताइए। Panch Bakhtar temple in Jammu is dedicated to which Hindu god, बताइए। तो दोस्तों ये है लॉर्ड शिवा को डेडिकेटेड, ठीक है, पंच बख्तर टेम्पल लॉर्ड शिवा को जो है डेडिकेट है, तो ये आपने याद रखना है। इसी के साथ मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Who constructed, who started the construction of Raghunath Mandir. तो बताइए कि रघुनाथ मंदिर की जो कंस्ट्रक्शन थी वो किन, किसने जो है वो स्टार्ट की थी। तो इसका जो दोस्तों आंसर हो जाएगा वो आपको होगा महाराजा गुलाब सिंह जी ने जो है इसकी कंस्ट्रक्शन जो को स्टार्ट किया था। तो चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। शादरे शरीफ इन राजौरी, दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है again. Shahdara Sharif in Rajouri has the shrine of, Shahdara Sharif जो राजौरी में है उधर किसकी श्राइन है, वहाँ पर किसकी श्राइन है, कौन से देवी देवता की श्राइन है वहाँ पे? तो वहाँ पर आप सबको पता होगा बाबा गुलाब शाह की जो है श्राइन कहाँ पर है, शाहदरा शरीफ इन राजौरी, वहाँ पर राजा बाबा गुलाब शाह की जो है वो श्राइन है। तो चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तख्ते सुलेमान किसको बोला जाता है, कौन से टेम्पल को जो है तख्ते सुलेमान बोला जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तख्ते सुलेमान किस टेम्पल को बोला जाता है? तो दोस्तों आपका आंसर होगा शंकराचार्य टेम्पल। तो शंकराचार्य टेम्पल को जो है तख्ते सुलेमान जो है बोला जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है और शंकराचार्य टेम्पल के बारे में डिटेल में आप हमारी वीडियोस में पढ़ सकते हो। काफ़ी इंपॉर्टेंट, बड़ी सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं इस टेम्पल के बारे में। तो चलिए मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसकी जो स्टेयर्स थी वो किसने बनाई थी? इसकी स्टेयर्स जो थी शंकराचार्य टेम्पल की वो बनाई थी गुलाब सिंह जी ने, ठीक है। ये भी आपने बात याद रखनी है, एग्जाम में आ सकती है ये भी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। Who built चश्मे शाही, तो चश्मे शाही को किसने बनाया था?
बताइए। चश्मे शाही जिसको एक रॉयल स्प्रिंग भी बोलते हैं, रॉयल स्प्रिंग के नाम से भी इसको हम बोलते हैं। तो इसको बनाया किसने था बेसिकली, ये हमें पूछा गया है क्वेश्चन में। तो मैक्सिमम लोगों ने जिन्होंने पढ़ा होगा उनको पता होगा किसने बनाया था। तो इनको बनाया था Chashme Shahi was built in 1632 by Ali Mardan Khan on the orders of Shah Jahan as a gift for his elder son Dara Shikoh. ठीक है, और दारा शिकोह जी ने भी एक वो बनाया है, पैलेस बनाया है, जिसे परी, अ, परी महल के नाम से जाना जाता है। दारा शिकोह जी ने क्या बनाया है? परी महल बनाया है, ये भी आपने याद रखना है। तो मैंने क्या-क्या बातें इसमें बताई हैं याद रख लीजिए आप, दोबारा से एक बार मैं बता देता हूँ। जो चश्मे शाही है उसको 1632 ईस्वी में अली मर्दान खान जी ने किसके ऑर्डर्स के ऊपर बनाया? शाहजहां जी के ऑर्डर्स के ऊपर बनाया। किसके लिए बनाया? बनाया दारा शिकोह के लिए, जो कि क्या थे? एल्डर सन थे किसके? शाहजहां के। ठीक है, इस तरह से आपने इसको, अ, फुल एक्सप्लेन करके पढ़ लेना है। इसके बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें भी है यहाँ पर। और दारा शिकोह में मैंने बताया दारा शिकोह ने क्या कौन सा पैलेस बनाया था, एक परी महल बनाया था। ठीक है, दारा शिकोह जी ने। तो चलिए इसी के साथ मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। बताइए who constructed the Shankaracharya temple. Shankaracharya temple को बनाया किसने था? तो अभी हमने ऊपर पढ़ा इसके बारे में, हमने वहाँ पर पढ़ा कि स्टेयर्स किसने बनाई थी। अब इसको शंकराचार्य टेम्पल को किसने कंस्ट्रक्ट किया था वो हमें पूछा गया था, वो किया था राजा गो, गोपाल आदित्य ने। गोपाल आदित्य ने क्या किया था? शंकराचार्य टेम्पल को बिल्ड किया था दोस्तों। ठीक है, तो चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Hari Parbat has a shrine of. जो हरि पर्वत अकबर जी ने सबसे पहले बनाया था, उसके बाद दुरानी ईरा में जो है उसकी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुई थी। तो उसको वहाँ पर किस किस देव, देवी देवता की या किस गॉड की जो है श्राइन्स वहाँ पे पाई जाती हैं हरि पर्वत में। तो हरि पर्वत में दोस्तों पाई जाती हैं श्राइन जिनकी वो मैं यहाँ पे लिखी हुई हैं। श्राइन ऑफ शारिका माता, एक तो इनकी श्राइन है, दूसरी श्राइन आपकी वहाँ पे है मखदूम साहिब की, जो कि श्राइन ऑफ हमज़ा मखदूम के नाम से जानी जाती है। तो मखदूम साहिब की वहाँ पे श्राइन है, इस तरह से आप बोल सकते हो। और थर्ड जो श्राइन है वहाँ पे वो है गुरुद्वारा चट्टे पटशाही की जो है श्राइन है। तो एक बार दोबारा से बता देता हूँ, शारिका माता, मखदूम साहिब एंड चट्टी पटशाही। तो इन तीन देवी देवताओं की जो श्राइन है वो पाई जाती है कहाँ पे? हरि पर्वत में। तो दोस्तों मूव करते हैं, चलिए इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। तो what are the other names of Hari Parbat? Hari Parbat के अदर नेम क्यों, क्या क्या अदर नेम है उनके? तो अदर नेम है दो, दोस्तों दुरानी फोर्ट। दुरानी फोर्ट क्यों बोला जाता है? क्योंकि अकबर के टाइम पर इसकी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट नहीं हो पाई थी, उसकी कंस्ट्रक्शन जो थी वो दुरानी ईरा के टाइम पे कंप्लीट हुई थी, तो इसको इसलिए इसको जो है दुरानी फोर्ट बोला जाता है। और कोही इमरान, कोही इमरान जो है इस नाम से भी जो है हरि पर्वत को जो है जाना जाता है दोस्तों। ठीक है, ये चीज़ें आपने इसके बारे में याद रख ली होंगी दोस्तों, होप। दुरानी फोर्ट और कोही मीरान, ये दो नाम से इसको जो है जाना जाता है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं इसी के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who built Nishat Bagh? तो निशांत बाग को किसने बिल्ट किया था दोस्तों? होप आप सबको आता होगा ये। तो निशांत बाग को दोस्तों कंस्ट्रक्ट किया था आसिफ खान जी ने, जो कि built in sixteen thirty three by Asif Khan, elder brother of Noor Jahan. ठीक है, नूर जहाँ के जो एल्डर ब्रदर थे आसिफ खान, उन्होंने 1633 ईस्वी में इसको कंस्ट्रक्ट किया था दोस्तों। तो ये इंपॉर्टेंट बातें हैं, इसके बारे में आपने पढ़ लेनी है यहाँ से। तो निशांत बाग को किसने कंस्ट्रक्ट किया था? ये किया था नूर जहाँ के एल्डर ब्रदर आसिफ खान ने। तो इसको जो है निशांत बाग को जो है लार्जेस्ट बाग भी बोला जाता है श्रीनगर का। ठीक है, बड़ा बाग है ये सबसे, ये भी इसको बोला जाता है। आप गूगल पे कंफर्म कर सकते हो कि बड़ा बाग कौन सा था। इसमें हम गारंटी नहीं है कि यही था, पर मैंने पढ़ा है कि जो निशांत बाग है वो बड़ा बाग है श्रीनगर में, सबसे बड़ा बाग जो है वो निशांत बाग ही है। तो आप कमेंट्स में बता सकते हो कि कौन सा बड़ा बाग है। तो चलिए इसी के साथ हम मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Who constructed the famous Bahu fort? तो जो फेमस बाहू फोर्ट है उसे किसने कंस्ट्रक्ट किया था दोस्तों, वो पूछा गया है। Who constructed the famous Bahu fort, जो बाहू फोर्ट है मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो वो किसने कंस्ट्रक्ट किया था? तो उसको दोस्तों कंस्ट्रक्ट किया था राजा बाहुलोचन ने। और आपको ये भी पूछा जाता है कि बाहू फोर्ट जो है कौन सी रिवर के किनारे है, तो वो तवी रिवर के किनारे है, ये भी आपने याद रखना है। तो बाहू राजा बाहुलोचन जी ने क्या किया था, इसको कंस्ट्रक्ट किया था। तो ये क्वेश्चन आपका यहीं भी खत्म होता है। Who constructed the famous fort, तो ये राजा बाहुलोचन। तो चलिए इसी के साथ हम मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है who constructed the famous Bhimgarh fort in Reasi. जो फेमस भीमगढ़ फोर्ट है रियासी में, उसे किसने uh, किसने कंस्ट्रक्ट जो है किया था? तो दोस्तों अभी हमने ऊपर पढ़ा था इसका कि महाराजा ऋषिपाल राणा जी ने इसको कंस्ट्रक्ट किया था और इसको रीएनोवेट किया था महाराजा गुलाब सिंह जी ने। ये दो दोनों बातें मैंने आपको ऊपर अभी बताई थी, तो होप आपको ये क्लियर होगा। उसके साथ ही हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, पढ़िए। The famous hill resort Patnitop has its name derived from. जो पत्नीटॉप नाम है वो कहाँ से डिराइव हुआ है? पत्नीटॉप जो नाम है वो कहाँ से डिराइव हुआ है, ये पूछा गया है क्वेश्चन में। पत्नीटॉप कहाँ पे सिचुएटेड है ये आपको पूछा जा सकता है, तो ये उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है, आप सबको पता होगा। तो चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट। इसका जो आंसर है दोस्तों वो है कि पत्नीटॉप कहाँ से डिराइव हुआ है, वो है हुआ है डिराइव पत्ता दा तालाब मीनिंग पॉन्ड ऑफ प्रिंसेस। तो पट्टा दा तालाब जो है इस नाम से यहाँ से जो है डिराइव हुआ है ये, जिसका नाम था पॉन्ड ऑफ प्रिंसेस। ठीक है, तो ये यहाँ से आप याद रख सकते हो। Patnitop is derived from Patta da Talab meaning pond of princess. ठीक है, तो, तो चलिए दोस्तों मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Which organisation looks after the tourism sector in J and K? तो कौन सा ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो लुक आफ्टर करती है किसकी, टूरिज्म सेक्टर की जे एंड के में? तो दोस्तों वो है आपकी Jammu and Kashmir tourist development corporation J K T D C. ठीक है, जे के टी डी सी जो है वो आपकी जो है लुक आफ्टर करती है किसकी, टूरिज्म की। जो जम्मू एंड कश्मीर में टोटल टूरिज्म आता है उसकी लुक आफ्टर कौन करती है, उसकी लुक आफ्टर करती है जे के टी डी सी, यानी कि Jammu Kashmir tourist development corporation, जो कि इस्टेब्लिश कब हुई थी, इस्टेब्लिश हुई थी तेरह फरवरी उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में। ठीक है, तो ये लुक आफ्टर करती है। तो इसी के साथ मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दोस्तों है the fort located in the on the hill in the vicinity of Rajouri town constructed by, तो Mughal emperor Jahangir, constructed by Mughal emperor जो जहांगीर थे उन्होंने इसको कंस्ट्रक्ट किया था। दोस्तों हम अपने क्वेश्चन नंबर लास्ट में थे। तो the fort located on the hill in the vicinity of Rajouri town constructed by Mughal emperor Jahangir, तो वो कौन सा फोर्ट था उसका नाम हमें बताना है जो जहांगीर जी ने बनाया था, एम्परर मुगल एम्परर जहांगीर जी ने बनाया था राजौरी में। तो उसका दोस्तों नाम है दनिंदर फोर्ट। दनिंदर फोर्ट जो है इसका नाम है, जो मुगल एम्परर जहांगीर जी ने बनाया था। कहाँ पे बनाया था दोस्तों? बनाया था इसको राजौरी टाउन में। तो ये यहाँ पर हमारे जो क्वेश्चन टोटल जो है कंक्लूड होते हैं दोस्तों। किसी को कोई भी किसी भी क्वेश्चन में कन्फ्यूजन होगी या कि।